आज मैं आपको एक बहुत ही दिव्य और चमत्कारिक जड़ी बूटी के बारे में बताने वाला हूँ, जिसका नाम है kuber Kand. जी हाँ दोस्तों, जैसा कि नाम से ही पता चलता है कि यह धन के अधिपति देवता कुबेर से जुड़ा हुआ है, तो इसका जो चमत्कारी शक्ति है यह भी कुबेर देव के समान ही है। तो आइए जानते हैं उस चमत्कारी पौधे के बारे में, उस चमत्कारी जड़ी बूटी के बारे में जिसका नाम है kuber Kand. तो देखिए दोस्तों, ये है kuber Kand का पौधा। यह एक लता जाति का पौधा होता है जो पेड़ पौधों के सहारे ऊपर तक चढ़ा रहता है और इसके जो पत्ते होते हैं वह तीन तीन के समूह में या पाँच पाँच के समूह में होते हैं। जब इसका पौधा छोटा होता है तब इस पर इस तरह के तीन तीन पत्ते आते हैं और जब इसका पौधा बड़ा हो जाता है तब इसके ऊपर पाँच पाँच के जोड़े में पत्ते आने लगते हैं। तो यही लता है kuber Kand की लता, और Ayurveda और तंत्र में इसे बहुत ही चमत्कारी माना गया है। इसका कंद जो होता है यह Ayurveda में बहुत ही पौष्टिक और ताकतवर माना जाता है, खासकर उन व्यक्तियों के लिए जो काम शक्ति की कमी अनुभव करते हैं, जिनके अंदर सेक्स पावर कम होती है और जो जो अपनी काम शक्ति को बढ़ाना चाहते हैं, उनके लिए यह जड़ी बहुत ही चमत्कारी रूप से काम करता है। और इसके जड़ी के सेवन से चाहे कितना भी नपुंसक व्यक्ति क्यों न हो, वह भी पूर्ण पुरुष बन जाता है। यह इसके जड़ का चमत्कारिक लाभ है। इसके जड़ का पाउडर शहद के साथ सेवन करना पड़ता है तो शरीर की समस्त प्रकार की कमजोरी इससे मिट जाती है और शरीर में चाहे किसी भी प्रकार की कमजोरी हो वह समाप्त हो जाती है और पूर्ण तरह से पौरुषता का संचार शरीर में करती है। परंतु दोस्तों, यह जो पौधा है यह तंत्र में बहुत ही अलौकिक और चमत्कारी माना जाता है, क्योंकि इसके जड़ी से अनेकों प्रकार के चमत्कारिक कार्य किए जाते हैं और ख़ास करके जिन व्यक्तियों के आय का स्रोत नहीं होता, जो व्यक्ति दरिद्रता से जूझते रहते हैं, जिनके पास धन दौलत संपदा की कमी है, ऐसे लोगों के लिए यह पौधा वरदान से कम नहीं है। कहा जाता है कि यदि अपने घर में या गमले में kuber Kand का पौधा यदि लगा लिया जाए तो जैसे जैसे kuber Kand का पौधा बढ़ता है वैसे वैसे उसके घर में धन दौलत और पैसों की वृद्धि होती जाती है। तो दोस्तों, अभी मैं आपको इसका कंद भी निकाल करके दिखाऊंगा, लेकिन इससे पहले आप देख लीजिए इसके फूल इस तरह के होते हैं। यह सफ़ेद रंग के गुच्छों में आते हैं। इन्हीं फूलों में फल लगता है और यह फल जहाँ जहाँ ज़मीन पर गिरता है वहाँ वहाँ kuber Kand के नए पौधे उग जाते हैं। और साथ ही साथ इसकी जो जड़ी रहती है, इसकी जो कंद रहती है, उसके माध्यम से भी पौधा तैयार किया जा सकता है। यदि इसके कंद को ज़मीन के मिट्टी में गाड़ दिया जाए और उसके ऊपर पानी का सिंचन किया जाए तो kuber Kand के पौधे उग जाते हैं और धीरे धीरे वह बड़ा होने लगता है। तो इस तरह से आप kuber Kand के पौधे अपने घर में भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों, जिस तरह मनी प्लांट होता है, मनी प्लांट के लगाने से पैसों की तंगी दूर होती है, ठीक इसी प्रकार से इस kuber Kand के पौधे को यदि अपने घर में लगा लिया जाए तो धन दौलत की कोई कमी नहीं रहेगी और दिन दूना रात चौगुना तरक्की होता रहेगा। तो दोस्तों, आइए मैं आपको इसका कंद निकाल कर दिखा दूं। और दोस्तों, यदि आप इसके कंद का तंत्र में प्रयोग करना चाहते हैं तो उसके लिए का एक कंद ले लीजिए और कंद को अच्छी तरह से जल से धो लें। तत्पश्चात दुग्ध और गंगा जल से स्नान कराएं और धूप, दीप, अगरबत्ती, अष्टगंध, कुमकुम इत्यादि से इसका विधिवत पूजन करें और किसी डिब्बे में इसे बंद करके पूजा स्थान में रख दें और नित्य प्रतिदिन धूप, दीप इत्यादि जलाते रहें। ऐसा करने से घर में सभी प्रकार की सुख शांति बनी रहेगी और आय के स्रोत भी बढ़ेंगे और इसके माध्यम से घर में सुख संपदा और ऐश्वर्य की कोई कमी नहीं रहेगी। तो देखिए दोस्तों, ये है kuber Kand और मैं इसका आज आपको कंद निकाल के दिखाता हूँ कि इसका कंद कैसा होता है और कैसे इसका कंद निकालना चाहिए। इसके कंद को निकालने के लिए बहुत ही सावधानी पूर्वक इसको खोदा जाता है, क्योंकि इसका कंद बहुत ही क्योंकि इसका कंद बहुत ही नाजुक होता है और थोड़ा सा भी यदि इस पर प्रेशर पड़ जाए तो यह टूट जाता है। तो इसे बहुत ही आसानी के साथ निकाला जा सकता है और निकालने के लिए इसे दूर तक थोड़ा खोद लेते हैं ताकि इसका कंद न टूटे और बहुत आराम से इसके कंद को निकालते हैं।
देखिए दोस्तों, ये निकल गया kuber Kand. मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देख लीजिए, ये है kuber Kand. और यही कंद यही कंद तंत्र में बहुत ही चमत्कारी माना जाता है। ये इसका पुराना कंद है और एक कंद से ही दूसरा पौधा निकलकर फिर से नया कंद तैयार होता है इस तरह का। तो देख लीजिए, यही है kuber Kand. और इस kuber Kand को Ayurveda और तंत्र दोनों में ही बहुत चमत्कारी बताया गया है। तो आप इस कंद को अच्छी तरह से देख लीजिए और पहचान लीजिए। यह यदि आप इसके कंद को जगाना चाहते हैं, पौधा लगाना चाहते हैं, तो यहाँ से काट करके और मिट्टी में गाड़ दीजिए और गाड़ने के बाद इसमें ऊपर से पानी डालते रहिए तो कुछ ही दिनों में इसके पौधे तैयार हो जाएंगे। और इसे गमले में या घर के आंगन में या किसी अच्छे जगह पे इसको यदि जगा दिया जाए तो घर का जो वातावरण रहता है, घर की जो निगेटिव ऊर्जा रहती है वो सब समाप्त हो जाती है और धीरे-धीरे घर का सारा निगेटिव वातावरण पॉजिटिव में बदल जाता है। तो यह बहुत ही चमत्कारी जड़ी बूटी है दोस्तों, इसको आप पहचान लीजिए और यह प्रत्येक घर में इसका पौधा होना ही चाहिए।